Hello friends, welcome back to my channel. मैं प्रीति। फ्रेंड्स, जैसे अब मई की शुरुआत हो चुकी है तो हम अपने अपराजिता के प्लांट में कौन सा ऐसे फर्टिलाइज़र दें जिससे हमारी बेल जो है हरी भरी बनी रहे और इसके अंदर फूल भी हमेशा खिलते रहें। तो फ्रेंड्स, अपराजिता के पौधे पर ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने के लिए आपको इन बातों का ख्याल रखना है कि जो प्लांट है ये हमेशा इतना हेल्दी और स्वस्थ रहे, जो इसको खाद पानी की ज़रूरत है वो हम लोग वक्त वक्त पर इसको देते रहें। तो फ्रेंड्स, जैसे आप मेरा प्लांट देख ही रहे हैं, ये मेरा छोटा सा भी प्लांट है जिसको मैंने बीज से ग्रो किया था। इसके अंदर आप फूल देख ही रहे हैं, बहुत ही प्यारा सा ये देखिए नीला फूल खिला हुआ है और इस साइड देखिए कलियां बनी हुई हैं और इधर भी कलियां बनी हुई हैं। और फ्रेंड्स देखिए इसके अंदर छोटी छोटी कलियां ये बनी हुई हैं। अभी ये प्लांट मेरा बहुत ही छोटा सा है क्योंकि मैंने इसको बहुत ही जो है गमले के अंदर, जिस गमले में लगा हुआ था दूसरे गमले में रिपोर्ट कर दिया है क्योंकि ये बहुत छोटे से गमले में ही लगा हुआ था। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि जो गर्मियों में आप अपराजिता के प्लांट की कैसे देखभाल करें और कैसी मिट्टी में आप इसको लगाएं। तो फ्रेंड्स, अपराजिता के पौधे को आप जो है गर्मियों में भी मॉइस्चर तो बना के रखना ही है, नंबर एक। नंबर दो है फ्रेंड्स, आपको इसकी गमले की मिट्टी जो बनानी बनानी है एकदम वेल ड्रेन मिट्टी बनानी है ताकि इसके अंदर पानी भी ना रहे और मॉइस्चर भी बना रहे। फ्रेंड्स, ये जो बेल है अपराजिता की, ये छोटे से छोटे गमले में भी बहुत आसानी से लग जाती है और बड़ा गमला हो तो उसके अंदर आप तीन चार बेलें एक साथ लगा के इसको किसी भी रंग रूप में ढाल सकते हैं। बेल की तरह भी लगा सकते हैं और छोटे छोटे से इसके पेड़ भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, जो ये अपराजिता का पौधा है इसको आप मई की शुरुआत में ही फर्टिलाइज़र दे दीजिए तो फिर देखिए आपका जो ये बेल है अपराजिता की बिल्कुल एकदम घनी हरी भरी और फूलों से भरी ही रहेगी। और फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता ही है कि अपराजिता का जो पौधा है एक ये शुभ पौधा है, इसको के जो फूल हैं वो बहुत ही शुभ फूल होते हैं जो भगवान को एक तो चढ़ाए जाते हैं, दूसरा इसका आयुर्वेदिक में भी बड़ा महत्व है, तीसरा ये है कि इसको आप साज सज्जा में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ड्राइंग रूम में इसको टेबल पे आप रख सकते हैं, थोड़ा सा पानी डाल के किसी बोल के अंदर, तो आपके कमरे में एक तो ठंडक बनी रहेगी और ऊपर से ये फूल इतने सुंदर लगते हैं कि आते जाते इसके ऊपर नज़र पड़ती है। फ्रेंड्स, जो ये विष्णु कांता है, अपराजिता, नीलकंठ, इसको आप कई नामों से बुला सकते हैं। ये जो पौधा है ये अब कई और रंगों में भी आने लग गया है, वाइट, पिंक, पर्पल, नीला और फ्रेंड्स इसके अलावा भी और कलर होंगे तो उसका मुझे पता नहीं, जो कलर मैंने देखे हैं मैं आपको बता रही हूँ। फ्रेंड्स, जो अपराजिता का फूल है ये भी कई तरीके से खिलता है। ये मेरे यहाँ ये वाला तो आप देख ही रहे हैं, इसी में एक मेरे पास सोर है, उसके अंदर बहुत ही प्यारा सा जैसे बिल्कुल गुलाब का फूल होता है, गेंदा का फूल होता है, ऐसी छोटी छोटी पंखुड़ी होती है, वैसा फूल भी इसमें मेरे अपराजिता में खिलता है। वाइट फूल तो बिल्कुल गुलाब की तरह खिलता है। इस टाइम वो खिला नहीं हुआ तो मैं आपको वो खिलेगा तो उसकी भी वीडियो आपके साथ मैं शेयर करूँगी। तो पहले फ्रेंड्स आज इस फूलों को आप देखिए और आप भी इस फूल को देखकर एंजॉय करिए। तो फ्रेंड्स बात कर रहे थे इसकी देख रेख की। इस प्लांट को आप जो समय समय पर हल्के हाथ से इसके अंदर गुड़ाई करते रहिए। और फ्रेंड्स एक चीज़ और है, क्योंकि इस प्लांट में हमेशा जो है मॉइस्चर बना रहता है, फंगस का अटैक भी इसके ऊपर हो जाता है। तो फंगस से बचने के लिए आप इसके अंदर जो है फंगसाइड पाउडर डाल सकते हैं और इसके अंदर आप हल्दी थोड़ी सी पानी में मिलाकर इसकी पत्तियों पर छिड़क सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर अपराजिता की बेल में न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है तो इसमें फूल नहीं खिलते हैं, पर मेरे प्लांट में फ्रेंड्स हमेशा फूल खिलते रहते हैं, क्योंकि मैं अपने प्लांट को 10 से 15 दिन में या चा कोई भी ऐसा फर्टिलाइज़र है जो रोज़ के रोज़ दे दे, जैसे दाल का पानी, चावल का पानी, आप आसानी से जब भी घर में आपके हो तो आप लाकर अपने प्लांट में डाल दें। और फ्रेंड्स ये जो प्लांट है इसके ऊपर, मेरे प्लांट के ऊपर कम से कम नहीं 10 से 12 फूल रोज़ खिले रहते हैं। और फ्रेंड्स इस प्लांट के ऊपर अगर सीड्स बनने लगे तो उसको आप हटा दीजिए, सीड्स बनने बिल्कुल मत दीजिए। अगर ये अपराजिता जल्दी आपके इन फूलों के सीज़न में सीड्स बनाने लग जाएगी तो ये फूल नहीं देगी। जब आपको सीड्स की ज़रूरत हो तभी आप इसके अंदर सीड्स बनने दें, वरना बिल्कुल भी सीड्स बनने मत दीजिए। आप देख ही रही हो ये मेरा छोटा सा पौधा है और इसके अंदर बिल्कुल कितने सारे फूल आए हुए हैं और एकदम से मेरी बेल हरी भरी और ना इसके ऊपर कभी फंगस का अटैक हुआ है। तो फ्रेंड्स, मैं बात कर रही थी आपके साथ कि इस टाइम आप कौन सा फर्टिलाइज़र दें। इस टाइम आप अपराजिता को अपने घर से ही निकलने वाला फर्टिलाइज़र दें, बाज़ार का फर्टिलाइज़र आप बहुत ही कम दें और ना ही स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र इसको दें। तो फ्रेंड्स, ये है चावल दाल, जितना भी पानी होता है मैं उसको रख लेती हूँ। ये लगभग 24 घंटे रखा हुआ पानी है, तो इसके अंदर भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशन है जो मेरे ये प्लांट को चाहिए। इसके अंदर तो एक तो ठंडी खाद है, दूसरा नंबर इसके अंदर जो न्यूट्रिशन विटामिन्स भरपूर मात्रा में है, इसको आप बेहिचक होकर अपने प्लांट में दे सकते हैं। चाहे आप एक कप दीजिए, दो कप दीजिए, डेढ़ कप दीजिए, चाहे आप इसको एक गिलास भर कर दीजिए, तब भी ये प्लांट को कोई भी नुकसान नहीं करेगा। अगर चाहें तो आप इसके अंदर एक चुटकी हल्दी मिला सकते हैं ताकि इसके अंदर कीड़ों का या किसी भी फंगस का अटैक ना हो। तो फ्रेंड्स, मेरी जो अपराजिता की बेल है बिल्कुल स्वस्थ है, तो इसके अंदर मैं कुछ नहीं डालूंगी, सिर्फ ये वाला ही दाल चावल का पानी जो है इसको दे दूंगी। और फ्रेंड्स, ना मैं इसके अंदर पानी मिलाऊंगी क्योंकि ये जो पानी है पाँच से छः बार चावल दाल धुले हुए हैं, तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं है पानी मिक्स करने की। तो फ्रेंड्स, ये मैं अपनी अपराजिता की बेल में ऐसे ही डाल दूंगी। ये देखिए, करीबन एक गिलास के करीब मैंने इसमें डाल दिया है। और फ्रेंड्स, जब भी आप फर्टिलाइज़र दें तो शाम के समय ही दें, सुबह के टाइम कोई फर्टिलाइज़र ना दें क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़बरदस्त है। और फ्रेंड्स, ये देखिए मेरे जो गमले की मिट्टी में से पानी अपने आप निकल गया है, जितना ज़रूरत है प्लांट को मिल जाएगा। और आपको ये मेरी वीडियो अपराजिता को गर्मियों में आप कौन सा फर्टिलाइज़र दें ताकि प्लांट आपका हरा भरा और फूलों से लदा रहे। आपको वीडियो कैसी लगी, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you friends, bye bye, happy gardening.